हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। एक बार फिर Profit and Loss की class के साथ हम हाजिर हैं। जी हाँ, यहाँ पे हम आज कुछ प्रश्न देखने जा रहे हैं, प्रैक्टिस प्रश्न, जो कि आपकी परीक्षा के दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, कह रहा है कि एक व्यापारी ने एक मशीन बिक्री के लिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये की रेट प्रस्तावित किया। ठीक है, कह रहा है एक मशीन जो है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये में प्रस्तावित किया। सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये में मशीन यह बेचने का रहा है, लेकिन यदि वह उस पर दस प्रतिशत की कम कीमत वसूल की, यानी कि दस प्रतिशत की छूट दे, तो भी उसे एक सौ, सॉरी, दस प्रतिशत का लाभ होगा। तो देखिए सत्ताईस हज़ार पाँच सौ रुपये इस मशीन को कीमत है। फिर उसने कहा कि ये नब्बे प्रतिशत की छूट दे, यानी कि दस प्रतिशत की छूट दे रहा है, यानी कि इसकी कीमत कितना हो गई, नब्बे प्रतिशत हो गई। ठीक है, लेकिन वो कह रहा है कि इतने के बाद भी वो एक सौ दस प्रतिशत का लाभ कमाना चाह रहा, कमाता है, यानी कि दस प्रतिशत का वो लाभ कमाता है, यानी कि फिर भी ये कीमत एक सौ दस है। तो क्या पूछा है, इसका लागत मूल्य पूछा है। अब इसको दो तरीके से आप कर सकते हैं। एक तो ये सबसे शॉर्टकट मेथड है, इसी का जो लंबा वाला प्रारूप होता है वो क्या होता है देख लीजिए। कह रहे सत्ताईस हज़ार पाँच सौ की मशीन है, वो इसमें क्या करता है, दस प्रतिशत की छूट देता है, यानी कि नब्बे बटा सौ इस मशीन की कीमत होती। फिर वो कह रहा है कि इस पर एक सौ दस दस प्रतिशत का लाभ भी कमाता है, तो दस प्रतिशत का मतलब ये सौ और नीचे एक सौ दस, ये इसका वास्तविक रूप है। अब भैया ये सौ से ये सौ तो कट ही जाएगा, तो क्या बचेगा, यही तो बचेगा। एकदम सिंपल सा तरीका जो हमने लिखा है, तो यही तो है। अब यही आप गुणे सौ प्रतिशत आपको निकाल, प्रतिशत में आपको उत्तर देना है, तो इसको आप गुणे सौ कर देंगे, नहीं तो आप यही इसी तरह से इसको निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे अब आप इसको क्या करिएगा, काट कूट दीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। हम यहाँ पे काटने की कोशिश करते हैं, देखते हैं क्या होता है। ग्यारह दूनी बाईस, पाँच सत्ताईस, फिर पाँच, ग्यारह पच्चीस पचपन, ठीक है, फिर डबल जीरो, अब ये हो गया आपका, ठीक है। पच्चीस दहम्मा पच्चीस सौ होता है, आप सभी को पता है, पच्चीस सौ दहम्मा पच्चीस हज़ार, और ये नौ है तो पच्चीस सौ घटा दीजिएगा तो क्या उत्तर आएगा आपका, बाईस हज़ार पाँच सौ आपका उत्तर हो जाएगा। वास्तव में ये सवाल जितना आसान हमने आपको बताया है इतना आसान है नहीं। इतना लंबा सवाल आप देखेंगे आपको समझने में काफ़ी समय जाता है। यदि आप इसका पूरा लंबा करेंगे, जीरो जीरो काटेंगे तो भी आपका समय वेस्ट होता है। लेकिन इस मेथड से आप कितना मुश्किल से आप एक लाइन में इसको सवाल को कर सकते हैं। मुश्किल से कैलकुलेशन भी आसान है, तो उसको पाँच सेकंड से ज़्यादा समय आपको नहीं लगना चाहिए परीक्षा हॉल में। तो चलिए ये आपका सवाल है, चलते हैं, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे क्या है वो अभी आएगा, देखते रहिए, बने रहिए। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे किसी वस्तु के बिक्री मूल्य में बारह की कमी से उसका पाँच प्रतिशत का लाभ ढाई प्रतिशत हानि के रूप में बदल जाता है। कह रहा है कि बारह रुपये बिक्री की कमी कर दिया, बारह रुपये जो है किसी वस्तु के मूल्य में कमी कर दिया, बारह रुपये कमी करने पर उसका जो लाभ है वो पाँच प्रतिशत से घटकर माइनस कितना हो गया, दो सही एक बटा दो प्रतिशत, यानी कि टोटल जो हानि है उसकी पाँच प्रतिशत ये हो गया, ढाई प्रतिशत ये, यानी कि साढ़े सात प्रतिशत की हानि हो गई बारह रुपये में। यही तो पूछ रहा है आपसे, साढ़े सात प्रतिशत की हानि बारह रुपये में हो गई है। बारह रुपये बराबर साढ़े सात प्रतिशत, तो बारह सात दूना चौदह, पंद्रह प्रतिशत बराबर चौबीस ये हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह प्रतिशत बराबर चौबीस रुपये, तो पंद्रह आप सभी को पता है कि पंद्रह प्रतिशत बराबर चौबीस, तो आपका कितना हो जाएगा टोटल, यहाँ से आप देख पाएंगे। यहाँ पे आप कर लेंगे तो ये हो जाएगा, फिर से वही कहानी आप मत करिए ज़्यादा, ये सही है। पंद्रह प्रतिशत बराबर चौबीस, तो ये कितना हो जाएगा, सौ प्रतिशत बराबर निकालना है, तो चौबीस यदि आपका पंद्रह प्रतिशत है तो सौ कितना होगा, यही तो आपका सवाल कह रहा है, क्या कुछ अलग कह रहा है का भैया चौबीस है यदि पंद्रह प्रतिशत है तो सौ प्रतिशत हमको बता दीजिए, तो पाँच तिया पंद्रह हो जाएगा, ठीक है, और बीस पंचे सौ हो जाएगा, फिर तीन अट्ठा चौबीस हो जाएगा, आठ दुनाई सोलह, यानी कि एक सौ साठ रुपये जो है उसका क्या होगा, उसका लागत मूल्य कितना है, एक सौ साठ रुपये होगा। कितना आसान सा सवाल था, वास्तव में सवाल आपके लिए गूढ़ लग रहा था, लेकिन तरीका देखिए कितने आसान तरीके से आप इन सवालों को चुटकियों में सॉल्व करने का आप तरीका पाते हैं हमारे साथ जब आप जुड़े रहते हैं। चलिए हम कुछ और प्रश्न देखते हैं जो कि आपकी स्क्रीन पे आने वाले हैं। कह रहा है कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचता है। एक व्यक्ति किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पे बेचता है, ठीक, एग्जैक्टली यही सवाल कह रहा है। फिर आगे कहते हैं यदि उसे छः रुपये अधिक में बेचा जाता तो अठारह प्रतिशत का लाभ होता। यदि कह रहा है कि प्लस छः में इसे बेचा जाता छः रुपये में, तो ये लाभ बढ़ के अट्ठारह प्रतिशत हो जाता। अब अठारह प्रतिशत हो जाता तो ये तीन प्रतिशत बराबर कितना हो रहा है, छः हो रहा है, तो एक प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, ये दो हो जाएगा, तो सौ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड आपका उत्तर आ जाएगा। वास्तव में सवाल करने के यही तरीके होते हैं जिससे कि आप आसानी से सवाल को कर पाएँ परीक्षा हाल में। चलिए हम एक और सवाल देख लेते हैं। यहाँ पे एक सवाल आपकी स्क्रीन पे और आने वाला है जिसे आप देख सकते हैं। कह रहा है कि एक आदमी दो हज़ार एक सौ साठ रुपये में दो पंखे खरीदता है। ठीक है, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। दो हज़ार एक सौ साठ रुपये में वो पंखे खरीदता है दो। पंद्रह प्रतिशत लाभ पर एक पंखा पंद्रह प्रतिशत लाभ पर और दूसरा नौ प्रतिशत की हानि पे बेच देता है। कह रहा है कि एक पंखा जो है वो पंद्रह प्रतिशत लाभ पे और दूसरा क्या है कि नौ प्रतिशत हानि पे बेचता है। तो उसे टोटल जो है लाभ या यानी कि उसे कुल विक्रय में ना लाभ होता है ना हानि होती है। तो पंखे का मूल्य पूछ रहा है ये। पंखे का मूल्य यानी कि क्या कह रहा है कि, कि हर पंखे का मूल्य क्रय ज्ञात किया, यानी कि दोनों पंखे का मूल्य क्रय। तो देखिए आपको क्या करना है कि एक में कह रहा है कि पंद्रह प्रतिशत का लाभ हो रहा है, एक में कह रहा है नौ प्रतिशत की हानि हो रही है। कह रहा है कि कुल सौदे में ना लाभ ना हानि, यानी कि ये नौ हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका पंद्रह। इसको आप काटिएगा तो ये हो जाएगा आपका तीन तिकाई नौ, तीन पचे पंद्रह, टोटल तीन अनुपाते पाँच। तीन अनुपाते पाँच को आप कैसे लिख सकते हैं, तीन बटा आठ और पाँच बटा आठ आप लिख सकते हैं। अब कह रहा है टोटल जो पंखा था इक्कीस सौ साठ रुपये का था, इक्कीस सौ साठ रुपये का पंखा था, तो आठ से आप भाग दीजिएगा और तीन से गुणा करिएगा तो पहले पंखे का आपका मूल्य कितना निकलेगा, आठ दूनी सोलह हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, पाँच बचेगा, आठ सत्ते छप्पन यानी कि सत्ताईस तिहाई आठ सौ दस रुपये पंखे का पहले का मूल्य हो जाएगा और दूसरे का, दूसरे क्या हो जाएगा, इक्कीस सौ साठ गुणते आठ गुणते पाँच, ये हो जाएगा दो सौ सत्तर, तो ये हो जाएगा आपका तेरह सौ पचास। तो दोनों पंखों का मूल्य आपका कितना आसानी से निकल के आ गया आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं। बहुत ही सवाल ये क्रूशियल था यानी कि कठिन था, फिर भी हमने आपको कुछ इस प्रकार से कराया कि सवाल आपको बहुत ही आसान लगने लगा, जिस प्रकार से हमने अभी आपको देखा है। तो चलिए ये सवाल हो गया। एक और सवाल हम देख लेते हैं। कह रहा है, अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे है।
कह रहा है कि ये, एक विनिर्माता किसी वस्तु को 18 प्रतिशत लाभ पर थोक विक्रेता को बेचता है। 18 प्रतिशत लाभ पे थोक विक्रेता को बेचता है। थोक विक्रेता उसी वस्तु को फुटकर विक्रेता को 20 प्रतिशत के लाभ पे बेचता है और फुटकर विक्रेता पच्चीस, पंद्रह हज़ार पैंतालीस में पच्चीस प्रतिशत के लाभ पे किसी और को बेच देता है, यानी कि ग्राहक को बेच देता है। तो ये तीन क्रमागत लाभ लिया गया कितने में बेचने के बाद? पंद्रह हज़ार पैंतालीस, ये पंद्रह हज़ार पैंतालीस में इसको बेचा गया, ये तीन क्रमागत लाभ लेकर। अब वास्तव में ये सवाल का क्या कहना है इसको आप समझेंगे तो ये पूछ रहा है कि जो इसकी लागत मूल्य थी, कॉस्ट मूल्य थी, वो कितना होगा, यानी कि ये जो कीमत रखी गई है, ये जितना लाभ लिया गया है, ये सब बढ़ा हुआ मूल्य है, तो वास्तव में इसका वास्तविक मूल्य कितना था। तो देखिए आप 18 प्रतिशत को कितना लिखेंगे भैया, ये बढ़ी हुई मूल्य है तो जो बढ़ा हुआ मूल्य था हमको रियल मूल्य ज्ञात करना है, तो इसको हम नीचे लिखेंगे, ऊपर 100 लिखेंगे, फिर हम 100 करेंगे और नीचे 120 लिखेंगे, फिर ऊपर हम कितना करेंगे, 100 करेंगे और नीचे 125 लिखेंगे। तभी तो हमारा ये बढ़ा हुआ मूल्य है, तो अभी तो हम इसको पीछे का मूल्य हमें ज्ञात करना है, तो इसको रिवर्स किए हैं, यानी कि बड़े वाला अमाउंट नीचे होगा, तो इस प्रकार से इसको आपको ज्ञात करना है, ठीक है। अब आपका सवाल बहुत ही आसान हो चुका है, आसान क्या लगभग आपका सवाल क्या हो चुका है, सॉल्व हो चुका है। इसको आप करिएगा तो पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस, बीस पंचे सौ, बीस छक्का एक सौ बीस, ये आपका हो जाएगा। इसको आप अभी काटिएगा तो पाँच बिसही सौ हो जाएगा, ठीक है, पाँच बिसही सौ हो जाएगा, ठीक है। इसको आप काटिएगा अभी तो दो त्याई छः, दो दुनाई चार, इस प्रकार से इसको काट सकते हैं अभी। अगर आप इसको भी काटिएगा और आगे काटिएगा तो दो दहमा बीस और ये हो जाएगा फिफ्टी नाइन, ठीक है, ये आपका हो गया। अब इसको आप क्या करना है कि आप इसको काटिएगा, पहले इसको तीन से काट लीजिएगा, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा आपका, तीन पचे पंद्रह हो जाएगा। फिर आगे आप बात करिएगा तो जीरो उतर आएगा, तीन एक कम तीन, तीन पचे पंद्रह, ये हो जाएगा। फिर फिफ्टी नाइन से आप इसको काटिएगा तो ये आपका हो जाएगा आठ बार जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस, नौ अट्ठे बहत्तर, ठीक है, बहत्तर। आप कितना बचेगा यहाँ पे बहत्तर, तो यहाँ पे आपका अट्ठाईस बचेगा, अट्ठाईस यहाँ पे बचेगा और पाँच यहाँ, यानी कि कितना हो जाएगा आपका, अट्ठाईस पाँच, अट्ठाईस पाँच यहाँ पे हो जाएगा, यानी कि दो सौ पचासी हो जाएगा। दो सौ पचासी को आप भाग दीजिएगा, दो सौ पंचानवे होगा सॉरी, तो नौ पन्ना पाँच पचम पच्चीस, पाँच नौ पैंतालीस, ये नवासी हो जाएगा, ठीक है, एट्टी नाइन होगा। अब इसको आप गुणा कर दीजिएगा तो आपका उत्तर आ जाएगा पाँच दुनाई दस दहमत सौ, ठीक है, पाँच दुनाई दस दहमत सौ, सॉरी ये पाँच बार जाएगा, पाँच पचम पच्चीस होता है और नौ पन्ना पैंतालीस पाँच बार, ठीक है, दो सौ पंचानवे हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, ये हो गया आपका, उसके बाद आपका अब जब गुणा करिएगा तो ये सौ हो जाएगा, यानी कि पचासी गुणते सौ बराबर पचासी सौ आपका उत्तर आ जाएगा। यानी कि जो इस वस्तु की जो प्रारंभिक कीमत थी वो पचासी सौ थी, इतना लाभ कमाया गया, इतना लाभ कमाया गया कि लगभग ये दोगुने कीमत पे यानी कि पंद्रह हज़ार पैंतालीस पे पहुंच गई। तो ये रहा आपका सवाल। सवाल सरल था, बस सवाल देखने में कठिन लग रहा था। वास्तव में इस सवाल की अगर प्रकृति को आप देखेंगे तो सवाल काफ़ी सरल था, बस आपको कैलकुलेशन अगर आपका तेज़ है तो निश्चित रूप से सवाल ये भी आपका चुटकियों में लगने वाले सारे सवाल हैं। तो ये रही आपके लिए वीडियो। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में इसी तरह की नई अपडेट के साथ। बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।